जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि 5 मैन है और 3 वुमेन है, वो इस 18 एकड़ को क्रॉप करते हैं 4 डेज़ में। तो इस 18 को अगर मैं 4 से डिवाइड करूँ तो एक दिन में कितना वो करेंगे आप काम, नाइन बाई टू यूनिट काम करेंगे। तो यहाँ पर देखिए 5 मैन है मेरे पास में, प्लस का है आपका 3 जो वुमेन है वो कितना करते हैं, नाइन बाई टू एकड़ क्रॉप करते हैं। फिर यहाँ पर दे रखा है 3 मैन और 2 मैन जो 22 एकड़ करते हैं 8 डेज़ में। तो इसको 8 से डिवाइड करूँगा तो कितना करेंगे, eleven by four in one day. तो यानी कितना रखा है यहाँ पे 3 तो मेरे को मैन दे रखे हैं प्लस का मेरे को 2 जो वुमेन दे रखे हैं वो कितना होगा आपका इलेवन बाय में फोर। इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ से हम लोग निकालते हैं मैन और वुमेन की efficiency की एक दिन में वो कितना कितना कर पाते हैं। तो इसको मैंने किससे मल्टीप्लाई किया, 2 से मल्टीप्लाई किया, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दिया पूरे को, तो ये मेरे पास में 10 मैन हो जाएगा आपका, प्लस का ये 6 वुमेन हो जाएगा, इजकल टू में 9, इससे मल्टीप्लाई करूँगा तो 9 मैन मेरे पास हो जाएंगे, प्लस का मेरे पास कितना होगा 6 वुमेन हो जाएगा, इजकल टू कितना होगा इलेवन बाय में इलेवन बाय में फोर इंटू में थ्री। सॉल्व करेंगे इन सबको तो ये मेरे पास में एक मैन आ जाएगा, ये वुमेन से वुमेन कट जाएगा बराबर में, ये ग्यारह तीन तैंतीस, थर्टी थ्री और छत्तीस, यानी कि थ्री बाय में फोर यूनिट। कौन काम करता है, मैन काम करता है। एक दिन में कितना यूनिट काम करता है मैन, थ्री बाय फोर। अगर मुझे वुमेन का निकालना है तो मुझे इसमें से इस, इसमें इसकी वैल्यू रखूँगा तो मैन की जगह कितना हो जाएगा नाइन बाय में फोर, मेरे पास में मैन हो जाएगा, आ, मैन यानी कि ये हो जाएगा टोटल वर्क कितना हो जाएगा नाइन बाय में फोर प्लस का टू वुमेन बराबर में इलेवन बाय में फोर। तो इसको इधर भेजूंगा तो टू वुमेन बराबर में कितना इलेवन बाय में फोर माइनस का नाइन बाय में फोर, तो दो वुमेन जो है वो कितना करती हैं आपका वन बाय में टू। तो अगर एक वुमेन से कराना है तो कितना लेंगे, वन बाय फोर लेंगे यूनिट। तो एक वुमेन जो वन बाय फोर यूनिट काम करेंगे। इसको तो आप यहाँ डायरेक्ट यहाँ से भी निकाल सकते हैं अगर चाहते हैं आप निकालना इसको, इतना लंबा ना जाते, क्योंकि मुझे पता है मैन ने कितना किया, थ्री बाय फोर किया है, टोटल मेरे पास वन होगा, तो वन में से अगर थ्री बाय फोर माइनस करूँगा तो मेरे पास वन बाय फोर यूनिट तो बचना चाहिए। तो वो कौन करेगी, वुमेन करेगी, क्योंकि पार्टनर तो दो ही हैं। तो आप इसे यहाँ से भी निकाल सकते हैं। चलिए और बात करते हैं अपने आगे क्वेश्चन के बारे में। अब इन्होंने क्या कहा है कि भाई 54 एकड़ है, वो कितने दिन में चाहता है, वो 6 दिन में चाहता है। तो इसका मतलब 6 से डिवाइड करूँगा तो कितना आ जाएगा 9 एकड़। तो कहता है कि भाई 9 जो एकड़ है वो किससे कराना है काम, इसे 20 तो 21 तो मेरे पास वुमेन है, प्लस का उसमें मैन है 21। तो एक वुमेन एक दिन में कितना करती है, यानी कि वन बाई फोर, तो वन बाई फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो 20 when women का जो आपका आ जाएगा टोटल वर्क आ जाएगा। यहाँ पर मैन दे रखा है वो कितना दे रखा है आपका थ्री बाई में फोर, ठीक है। इस फोर को आप इधर भेज देंगे तो ट्वेंटी वन प्लस का three x is equal to thirty six, तो इधर जाएगा तो थ्री एक्स is equal to कितना हो जाएगा आपका फिफ्टीन, तो इससे मैं डिवाइड करूँगा तो एक्स is equal to में कितना आ जाएगा फाइव, यानी कि आंसर तो मेरा ए आएगा। इसको हम और छोटे तरीके से कर सकते थे, बट पता नहीं मुझे आपको समझ में आता नहीं आता, इसलिए थोड़ा सा लेंथ ही लिया है, क्योंकि स्टेप तो आपको भी खुद कम करने पड़ेंगे। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।